वन्यजीव क्षेत्र में काम करते हुए मुझे 15 साल बीत गए और इन बीते 15 सालों में मैंने कुछ अनोखे दृश्य देखे। कई बार वन्यजीव को मुश्किल हालत में देखा है और जाने कितने ही अभियानों में सहभागी रहा हूं, जहां अनेक प्राणियों को बचाकर उनके अधिवास में सुरक्षित छोड़ा गया।
ते सटकण्याचा प्रयत्न करू राहिले. एकच आहे ना?
ऐसे ही एक बार जब मैं एक सांप को बचाने wardha जिले के एक छोटे से गांव में पहुंचा तो मैंने देखा वो सांप एक नाग प्रजाति का सांप था। कीटनाशक के पंप में बने एक छेद में बुरी तरह फंस गया था। ये सांप पूरे 24 घंटों से वहां फंसा हुआ था और लोगों ने जब इसे मरा समझकर वहां से हटाना चाहा तब उस सांप ने हरकत दिखाई, जिस वजह से उसके जिंदा होने की पुष्टि हो गई। मेरे साथ मेरा एक करीबी दोस्त कौस्तुभ गावंडी भी था। हमने काफी सोचने के बाद उस सांप को मुक्त करने का प्रयास शुरू किया। दोस्तों, मैं यहाँ एक बात बताना चाहूंगा। मैंने काफी सारे ऐसे वीडियोस देखे हैं जहां ऐसे आपदा में फंसे हुए सांप को बचाने के लिए गैस कटर तक का इस्तेमाल किया गया है। पर क्या इसी काम को हम सामान्य तरीके से नहीं करके देख सकते? क्या हम कोशिश भी नहीं कर सकते? ऐसे किसी भी परिस्थिति में पहले जान लीजिए कि परिस्थिति उत्पन्न होने का मूल कारण क्या है। जैसे यहां इस सांप के शरीर के साथ कुछ घास भी उस छेद में धसी हुई थी, जिस वजह से यह छेद और संकरा हो गया था। हमने पहले तो इस छेद पर पानी डालकर इस घास को और वहां लगी धूल मिट्टी को साफ कर दिया। अब इस सांप को बाहर निकलने के लिए बस थोड़ी सी मदद की जरूरत थी, क्योंकि सांप खुद तो निकलने की कोशिश कर ही रहा था। ऐसी परिस्थिति में अगर हम तेल का प्रयोग करें जिससे वहां चिकनाहट पैदा हो, हमने वही किया। हमने उस छेद पे तेल डाला और फिर सांप के शरीर को धीरे धीरे से मसाज किया और बात बन गई।
24 घंटों से फंसा हुआ सांप कुछ ही देर में बाहर आ गया। दोस्तों, ये वाकया आपके सामने पेश करने का कारण बस इतना है कि हम जब किसी भी वन्यजीव को बचाने का प्रयास करते हैं तो एकदम सामान्य सी बात को भी गौर कीजिए और जितना हो सके उतने सहज तरीकों का इस्तेमाल करके अपना अभियान पूरा कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। पटकन घ्या।